नमस्कार सभी को Impact Academy के online platform पे आप सभी का स्वागत है तो हमारी जो स्रीज चल रही थी computer की questions जो हम कर रहे थे उसमें हमारा ये next video है ठीक है तो चलिए start करते हैं हमारी आगे की series देखिए question क्या है किस उपकरण को pointing device कहा जाता है ठीक है इसमें से पूछा है क्यूकि हमारा जो chapter है वो हमारा ये input output device से related है तो इसमें आपका पहला सवाल क्या है कि किसको pointing device कहा जाता है तो ploater क्या होते है ploater होते है printer ये तो pointing device हो नहीं सकता ploater क्या होते है printer जैसे होते है लेकिन आप से exam में पूछले HD print वगरा लेने हैं, यानि high quality के print लेने हैं, तो हम किसका use करते हैं, फ्लोट रगा ठीक है, P-ROM ये तो क्या होती है, memory होती है storage ये तो क्या है, memory, storage scanner है, ये एक input device है, लेकिन इसका काम क्या है, soft copy में बदलना किसको hard copy को hard copy to soft copy उसमें बदलना ये जिमेदारी इसकी है, तब हमारा एक बचा input device वो क्या है mouse, और mouse है हमारा किसका करता है, pointing, पॉइंटिंग हम मतले है जैसे ये screen है इसके उपर कहीं भी point करना, यानि हमें कहीं भी okay करना है, तो mouse से भी करते हैं हम और अब जैसे ये sketch है, इससे भी हम कर रहे हैं, तो ये भी एक pointing हो गया यहाँ पे, pointing जैसा ही हो गया, वैसे तो ये pointing नहीं है, उसका reason ही है कि इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, ये सारा जो function है, वो display device का है, तो इस वज़े से इसको तो नहीं कह सकते, पर वैसे ऐसा ही होता है, light pen बोलते हैं, जिसको वो भी एक pointing device होता है, ठीक है, तो mouse क्या है, यहाँ पे point, यानि screen पे कहीं भी okay करना, point करना आपको, आगे next देखो, एक file को CD-ROM में copy करने की process क्या होती है, देखो, यानि कि ये कह रहा है, CD-ROM क्या है यहाँ पे, CD-ROM आपकी एक device है, जिसके अंदर हम क्या डालते हैं, CD डालेंगे, और CD के अंदर data डालना होता है, burning, ठीक है, इसे क्या बोलते है, burning process, burning, CD के अंदर data डालने को बोलते है, burning process, ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप, ठीक है, burning, और यहाँ पे CD की बज़ाए, अगर DVD भी होता, तो भी एकी बात है, अगर DVD है, तो देखो, CD में कुछ डालना है, तो हमें चाहिए, CD burner, है न, CD burner, उसको CD burning बोल देंगे, DVD में कुछ डालना है, तो उसे क्या बोल देंगे, DVD burner, DVD burner, और DVD क्या होता है, Digital versatile disc, यह चीज़ ध्यान रखिएगा, DVD क्या होता है, DVD की दो full form है, एक होता है, Digital versatile disc, और एक होता है, Digital video disc, ठीक है, ध्यान रखिएगा, दोनों होती है, लेकिन अगर दोनों आपको एक साथ मिल जाएं, तो आपको versatile को ठीक करना है, यह आपकी exchange में मिल सकते हैं भी हो सकता है, कहीं पे versatile दिया हो, और हो सकता है, कहीं पे video दिया हो, ठीक है, आगे next, निमलिखित में से किसे computer का मस्तिष कहा दाता है, याणि brain किसे कहा दाता है, तो किसे कहा दाता है CPU को, किसे central processing यूनिट Central Processing यूनिट को क्या कहा जाता है Computer का दिमाग कहा जाता है और इसके लिए दिमाग का काम कुन करता है ROM Memory जिसे हम क्या बोलते है Read Only Memory Read Only Memory ठीक है तो यह ध्यान रहेगा ध्यान रहेगा इस CPU के लिए दिमाग का काम करता है ROM वैसे तो Computer के लिए हम दिमाग किसको बोलते है CPU को और CPU के तीन पार्ट हमने थियोरी में पढ़े थे वो आपको ध्यान रखने है एक होता है CU एक होता है ALU और एक होता है इसकी Memory और Memory में भी इसके दो तरह की Memory है एक होता है Register और दूसरा होता है कैसे तो यह बहुत Important Memories है इनके बारे में आपको पता होना चाहिए ठीक है आगे Next कौन सी device प्राथमिक Memory से सम्मंदित है देखो यहाँ पे प्राथमिक यानि कि Primary और Secondary दो Memory की बात हो रही है तो आप से पूछा जाए कि Memory जो है वो कितने परकार की होती है तो Memory होती है दो परकार की ठीक है Primary और Secondary अब यहाँ पे पुछा है कि Primary में कौन सा कौन सा है तो Primary में आपके दो होती है एक होती है RAM और एक होती है ROM ठीक है Primary में आपकी दो है RAM और ROM तो इन में से कौन सा है वही हमारा RAM ठीक है और Secondary में बात करें तो secondary भी कही तरह की होती है कुछ optical होती है कुछ magnetic होती है और कुछ semiconductor होती है ठीक है optical की बात करें तो CD, DVD जो हमारी वो optical में आती है magnetic की बात करें तो tape है, magnetic tape है FDD, floppy disk है HDD, hard disk है यह सारे किसमें आती हैं आपकी magnetic में और semiconductor में SSD और जो हमारे chips हो गएरा है यानि के cards जैसे की memory cards हो गएरा है वो सारे तो यहाँ पर क्या पुछा है कि कौन सी प्राथमिक है, तो प्राथमिक यानि के primary कौन सी हमारी RAM है बाकी तो क्या है, secondary ठीक है next आधनिक computer के keyboard में समानेत है कितनी कुझिया होती है यानि की होती है यहाँ पर क्या पुछा है कि number of keys कितनी होती है किसी भी keyboard में तो हमारा जो आधनिक modern है हम उसमें क्या मान के चलते हैं 104 वैसे देखो यहाँ पर अंसर हैगा आपका 104 वैसे 100 से लेकर 107 तक होती है standard ठीक है, 100 से लेकर 107 तक होती है तो आप 100 से 107 के बीच में यहाँ पर 104 ही यहाँ पर आपका रहा है और एक दो कुछ exams हैं वहाँ पर भी 104 को ही अंसर माना गया है तो आप उस हिसाब से भी 104 ठीक कर सकते हैं वैसे 100 से लेकर 107 तक होती है ठीक है, depend करता है कीबोर्ड पर आगे, next USB की transfer speed क्या है ठीक है, यह है transfer speed transfer rate transfer rate data transfer करने का rate पुछा है USB, यानि कि जो हम pen drive वगरा USB की लगाते हैं तो USB port से कितना data जो है वो transfer हो पाता है तो हो पाता है 12 megabits per second, यह आपका HSSC में आया है, यानि कि हर्याना staff selection के एक exam में यह question आया है ठीक है, तो हमने जो questions लिए हैं, वो वही है जो या तो exams में आया है या उनकी पूरी possibility exams में आने की, ठीक है तो 12 Mbps का speed है और USB port जो है अगर इसकी खोज की बात करी तो वो किस ने करी है हमने पहले ही बात करी थी Ajayvi Bhatne Ajayvi Bhatne, अमेरिकन थे इंडिया मूल के भारतिय मूल के हम बोल सकते है CRT monitor में CRT क्या होता है देखो, अगर monitor की बात आये न तो monitor में आपको ध्यान रखना है CRT भी होता है L, E, D, B है L, T, D, B है T, F, T, B है और IPS भी है IPS CRT क्या है cathode ray tube IPS क्या होता है in plane switching technology है ये भी monitor की in plane switching LED होता है light emitting diodes light emitting diodes LCD होता है liquid crystal display और TFT होता है thin film transistor ठीक है thin film transistor faithful forms है ध्यानक ना क्योंकि यहाँ पर CRT का पूछा है और किसे एक्जाम में हो सकता है LCD, LED इन वगरारा के बारे में पूछ ले हाँ quality की अगर बात करे दिन में LED जो है तो वो सबसे बहतर रहेगी अगर इन से compare करे तो क्यों क्योंकि cost wise, quality wise, space wise सबसे बहतर कौन सी है LED ठीक है आगे next निमल खित में है कौन सा एक impact type का printer है देखिए अब यहाँ पे printer के type पूछ लिए अब आपसे exam में जैसे memory पूछते है memory कितने type की होती है और non impact ठीक है अब impact की बात करें तो impact में आता है अपका एक तो dot matrix dot matrix, wheel, printer, line printer इस तरह से ठीक है तो अब देखे यहाँ पे dot matrix यह कैसा हमारा impact है तो अब बाकी क्या क्या बच गया वो देखो बाकी हमारा बच गया ink jet है ना यह रहा ink jet ink jet बच गया हमारा और हमारा thermal है laser है thermal है, laser है यह कैसे है non impact ठीक है, impact और non impact इनमें यह जो category है ना वो किस तरह से बाटे गई है, आवाज के आधार पे ठीक है, भई यह जो है इनहां आवाज जयादा करते हैं, impact वाड़े, क्योंकि इनमें head strike होता है ड्यकर hate strike होता है, striking based चीजह ऐ और वो striking जब होती है तब आवाज उत्वन होती ही हे होती है, तो यह आवाज बहुत ज्यादा होती है printing के समय maple printing के समय आवाज कम होती है तो इसलिए इनको बोल दिया No Impact और इसमें भी जो थर्मल है ये खास है इसमें Heat द्वारा प्रिंटिंग होती है Heat उश्मा द्वारा प्रिंटिंग होती है ठीक है ए प्रिंटर के बारे में ध्यान अखना और प्रिंटर का काम क्या है किसी भी soft document से hard copy में बदलना प्रिंटिड डोकिमेंट में बदलना आगे देखते हैं next क्या है हमारा एक input device है जो हाथों से बनाए हुए चिन्नों जैसे कि छोटे छोटे गोले हों ठीक है टकोर हो पहले pre printed format बनाया जाता है या नहीं कि ऐसा कुछ बना रखा हो हमने ठीक है इस तरह से कुछ बना रखा हो और फिर उनकी पहचान करता है देखो अब ये इस तरह कि हमें कहां पे मिलते हैं OMR sheet में मिलते हैं OMR sheet OMR sheet हमने देखी है paper दिये हैं OMR sheet पे आप paper देते हो university वगरा के exams होता है वहाँ भी roll number वगरा OMR पे ही बरे जाते हैं तो optical mark reader इसको बोलते हैं तो यहाँ पे क्या रहेगा OMR क्या रहेगा OMR optical mark reader optical mark reader अगर औरों की बात करें तो और क्या क्या है यहाँ पे OCR ये है optical character reader optical character reader इसका काम क्या है यहाँ पे जैसे pre-printed छोटे गोले गोले है यह ठीक है छोटे गोले या चकोर होंगी यह खाने इस तरह से तो वो उनकी पहचान करनी है तो OMR अगर लिखे हुए characters की पहचान करनी है ठीक है अगर आपको ऐसे दे दे लिखे गए characters की पहचान या उनको स्कैन करना है तो वो किसे करेंगे optical character reader से ठीक है MBR की बात करें तो full form ध्यान रखेगा MBR की दो full form हो सकती है एक हो सकती है memory buffer register एक होती है memory buffer register और एक होती है master बूट रिकोर्ड ठीक है तो यह दोना full form ध्यान रखेगा master boot record और memory buffer register की दो full form हो सकती है MBR अगर as a register देखें तो यह CPU की जो हमारी memory है उसका पार्ट हो जाता है और master boot record की बात करें तो जब computer हमारा start होता है यानि boot करता है तो उस समय पे कुछ हमें data की जुरुक पड़ती है कुछ records की जुरुक पड़ती है वहां वह कहां पे मिलते है master boot record में मिलते हैं ठीक है आगे next object की properties को access करने के लिए उप्यों की जाने वाली mouse की technique ठीक है के लिए mouse की technique की बात करें ये हिंदी में थोड़ी घड़बढ़ है कोई बात नहीं ठीक है तो उसे क्या कहते है किसी भी object कोई भी file है मालो कोई भी file है या folder है folder को क्या बोलते है computer के अंदर directory ठीक है directory है, कोई भी file है, folder है, directory है, इनके उपर जैसे ही हम right click करते हaré, खुनारे पास एक बड़ासा menu खुल जाता है, बड़ासा एक menu खुल जाता है, जिसके उपर cut, copy, paste, rename इस तरह से नाम होते हैं, और last में होता है, उसमें properties, properties मतलब summary, summary है और इस file के बारे में details अगर आपको देखनी है तो वो कैसे right clicking दवारा कैसे आती है right clicking दवारा किसी भी file folder और डारेक्टरी पे जाके जैसे हम right click करेंगे माउस का जैसे ही माउस का हम right click करेंगे यानि यह दो click होते है ना left click और right click जैसे यह वाड़ा click करेंगे यह किसका काम करेगा property दिखाने का काम करेगा ठीक है और जो left है वो किसका काम करेगा okay का और बीच में कि यहाँ पे पहिया होता है वो किसका काम करता है scroll का ठीक है यह द्य Rekker रहुआ था यह किसका है इंप्पेक्ट Printer कोया है कीबोर्ड की बात करें तो किसलिये यूज करते हैं यह है जिसको हम टैक्स्ट किंबल और नंबर्स है अगर हमें कंप्यूटर में इन्पूट्ट करने है तो किस्के दुर्फ़ पड़ती है कीवोर्ड की, scanner यह है, pictures, या diagram साबके, या लिखी हुई चीजे, लिखे हुए document को भी scan, लिखे हुए document को soft copy में बदल सकता है, ठीक है, यह ध्याना की, यानि कि scan कर सकता है, scanner का काम नहीं, तो exam में आ गया, कि लिखे हुआ कुछ चीजे है, pictures है, या diagram में इन सभी को scan कोन करता है, computer के अंदर input कोन करता है, scanner, text, symbol, number, यह सब हमें input करने हैं, तो keyboard, screen के उपर अगर हमें pointing करनी है, तो mouse, ठीक है, और यहाँ पर क कि है impact और non impact, और उन में से impact किसम का यह एक printer है, ठीक है, आगे, tab key का उप्योग किसलिए होता है, तो tab key का उप्योग होता है, इसके लिए होता है, paragraph को indent करने के लिए, ठीक है, यह तो main उप्योग है, इसका paragraph को indent करने के लिए, ठीक है, इसके लिए होता है, paragraph को indent करने के लिए paragraph indent का मतलब यह होता है कि जैसे मालो यह paragraph है तो इसमें आप कुछ spacing छोड़ सकते हो यहाँ पर यानि यहाँ पर कुछ जगह छोड़ दी ना इसको बोलते है indentation इसे बोलते है paragraph की indentation कुछ जगह छोड़ना पहली line में ठीक है फिर वो से स्टार्ट हो गया फिर जैसे next paragraph शुरू हुआ तो मालो हमने यहाँ पर कुछ जगह छोड़ दी यह क्या है indent indentation के लिए किसका use करते है tab की का tab की सबसे largest की पूछे तो face bar सबसे largest की space bar screenshot लेना है तो prn tscr help menu खोलना है तो f1 help अगर help जाहिए हमें computer की किसी भी software को चलाते समय या computer ही चलाते समय तो हम f1 का use कर सकते हैं f7 से spelling और grammar check करते हैं grammar way spelling check ठीक है grammar way spelling check तो यह कुछ key है आप ध्यान लखेगा बहुत important है arrow की आप से पूछे कितनी है या function key आप से पूछे कितनी है 12 इनको fn की भी बोलते है function key ठीक है total 12 है आगे next computer की समझ सूचना है या output देखने के लिए किस डिवाइस का प्रियोग किया जाता है तो भई इन में से हम किस का उपयोग करते है computer का data देखने के लिए तो दिखाई हमें किस पे देता है चीजे monitor पे ठीक है और monitor की किस में हमने बात करी थी थी ना अभी थोड़ी देर पहले CRT LED LCD ये सारे क्या monitor के type है तो data हमें सारा कहां पे दिखाई देता है monitor पे दिखाई देता है उसके बाद CPU का भाग है ALU और ये आपकी processing से related हो गया keyboard आपका input device हो गया तो यहाँ पे output देखने की बात हो रहे है input करने की तो बात होई नहीं है ठीक है तो यहाँ पे सिर्फ आपका monitor ही है क्या output हाँ एक चीज़ दिखाई रखिएगा अगर बात करें CRT की CRT आपके दो type के होते हैं ये मैंने आपको पहले नहीं बताया था इधर पिछे वाले में बाकि जो हमारी theory class से हैं उनमें मैं बता चुका हूँ ठीक है लेकिन यहाँ और बता देता हूँ कि CRT दो type के होते हैं एक होते हैं black and white और एक होते है color और जो black and white है उनको monochromatic बोला जाता है उनको monochromatic बोला जाता है ये ध्यान रखिएगा ठीक है ये exam में आ चुका है आगे इन में से किसे एक परकार का mouse है कौन से माउस के परकार है तो optical और mechanical दो mouse होते हैं robeक है आप कोन से कोन से होते है optical और mechanical जो mouse है वो दो परकार की है optical और एक है mechanical तीक है mechanical वो वाले mouse है जिन में नीचे अगर आप उठा के देखो तो एक rubber ball बहुती है रबर की बोल होती है उसके नीचे ठीक है और जब उसको हम इसे सर्फेस पर घुमाते हैं तो वो बोल घूम के पॉइंटिंग का काम करती है और ऑप्टिकल वाड़े वह वाड़े माउस होते हैं जब आप उनको उठा के देखोगे तो नीचे आपको एक लेजर ला जो मकेनिकल होते थे वाकार में थोड़े बड़े होते थे और हैवी भी होते थे ठीक है तो इस वज़े से हम कौन सा यूज़ करते हैं ऑप्टिकल यूज़ करते हैं आगे नेक्स्ट अच्छा माउस की यहाँ पर खोज की बात करें अब माउस का ही जिकर आ गया तो हमें य थी 1968 में ठीक है वैसे 1962 से 65 के आसपास काम शुरू कर दिया था और हो भी गया था लेकिन पब्लिकली कब दिखाया था 1968 में तो मान लेते हैं कि इस तारिक को जो है इसकी खोज हुई थी ठीक है आगे नेक्स्ट की बोर्ड में फंक्शन की कितनी होती है अभी अभी हमारी बा जाएगा तो फंक्शन की कितनी होगी बारा और जिन में से मैंने आपको बताया इंपोर्टेंट एफ वन और एफ सेवन एफ वन किसके लिए हैल्प कमार्ड के लिए और एफ सेवन ग्रामर वै स्पेलिंग चेक के लिए यह ध्यान रखिएगा ओके नेक्स्ट डैस में प्र ये वही फिर से बात अगई प्रिन्टर की तो ध्यान रखिएगा एक होते हैं इंप्क्ट और दूसरे होते हैं इनहीं में ही क्या होता है कागत के बीच सब्पर्क होता है और कागच के बीच समपर्क फिक किस में होता है impact में अभी तो यह आवाद ज़्यादा करते हैं इन में क्या होता है एक head होता है ठीक है और एक ribbon होता है जिसमें ink लगी होती है और एक फिर page होता है जैसे हम कुछ type करते हैं तो head जो है वो strike करता है उस ribbon पे और जो भी वहाँ character छपा होता है वो उस page पे जाक बीच में ड्रम हो सकता है उसके उपर पहिया हो सकता है जिस पर अंकित होते हैं तो वो हैड जब भी ट्रकाराता रहेगा उनके उपर चेहन के उपर यह इन चीजों पर वो छापते रहेंगे उसको पेज के उपर तो इस प्रोसेस में तो आप समझी गए अब टकराने की बात आगी तो आवाज तो यह जादा करेंगे ही ठीक है तो वो सारे आपके इंपक्त होगी इन में से कौन सा उच गणवत्ता की आउटपुट परदान करता है अब आप से पूछ लें उच गणवत्ता देखो जो प्लोटर है हमारे वो उच गणवत्ता के लिए है ठीक है अब उच गणवत्ता पूछ ले HD quality उच गणवत्ता पूस्टर बैनर होल्डिंग्ज फ्लैक्स इत्यादी ठीक है ये सारी चीजें अगर आप से पूछ लेना एक्जाम में कि पोस्टर पृइंट करना है बैनर पृइंट करना है वोल्डिंग पृइंट करना है फ्लैक्स पृइ प्रिंटर करने ऐस का में गाम अथो इस साबसे अगर प्रिंटर और प्र में देखा जाये तो अंतर क्या है कि प्लोरी की quality हाई होती है प्रिंटर के मुकावले तिru Rider में च्छोटे होते प्लोटर कारमें लbor में भी बड़े प्रिंटर करते हैं ऐसी हैं अगर ड़ा करके होते हैं यह आपने बात करी ली आगे कंप्यूटर से पड़े जाने वाले अलग-अलग लंबाई चोड़ाई की लानने वाले कोड को क्या कहते हैं तो यानि कि इस तरह का कुछ कोड हो इस तरह का कुछ कोड है इस code को क्या कहते हैं यह यह कह रहा है यह आपने ज़ादतर देखा हो जो packing वाड़े हमारे product होते हैं उनके उपर ज़ादतर मिलता है इसे क्या कहते हैं बार कोड इसे क्या कहते हैं बार कोड ठीक है और computer इसको पढ़ सकता है देखो अलग-अलग लंबाई चुड़ाई मतलब इनकी लंबाई और चुड़ाई में अंतर आता है लाइनों में और यह नंबरों को परदर्शित करते हैं जब इनको हम बार कोड स्कैनर से स्कैन करते हैं बार कोड रीडर से स्कैन करते हैं तो उसमें वो जो नंबर इसके पिछे छिपा है वो टाइप हो जाता है इनको बोल करें तो यह तो एक storage है OCR यह हमने बात करी ली एक optical character reader ठीक है लिखे हुए characters को scan करना है read करना है तो उसका काम होता है असकाई जो code होता है American standard code for information interchange असकाई की full form ध्यान रखना वही paper में आ सकती है और यह क्या होता है coding system coding system ठीक है जब भी हमे alphabet symbol यह सब computer में store करने हैं तो हमें coding system की जूरुत पड़ती है तो उन में से असका यह coding system है इसे बोलते है American standard code for information interchange information interchange यह ध्यान रखिएगा ठीक है और असकाई का जो size होता है वो total 8 bit होता है लेकिन 8 में क्या होता है एक bit जो है वो reserve होती है और 7 bit use करते हैं ठीक है bit use में हो रही है तो यानि 2 की power 7 128 total हम values जो है वो represent कर सकते यानि 128 किसम के हम character alphabet symbol यह सब लिख सकते हैं इस coding system से ठीक है आगे next आगे बात करें scanner का सवरूप इन में से किस machine में मिलता है ठीक है scanner का सवरूप scanning यानि क käyt рук कोई आपके पास document है उसको computer के अ अंदर feed करना है तो वो किसमें आता है photo copier machine में जो photocopy वाली machine होती उसमे scanner लगा होता है ठीक है so scanner का सवरूप वहाँ पर मिलता है transf 삽 कंप्यूटर की वर्ड में कितने arrow बटन होते हैं तो arrow बटन होते हैं च्यार behold संत्षा बटन क使ा कितनी मार्र », जोनंबर वाले हैं जिसे कि ऊपर है आपका 1 2 3 4 5 ऐसे गर के 0 तक है फिर इसको कितनी बार दोहराया गया है तो keyboard में इसको दो बर दो राते हैं एक बर इधर होता है किसी keyboard में नहीं होता किसी में होता है तो संख्या को कितनी बर दो राया गया है दो बर दो राया गया है यानि normal keyboard में ये कितने बर होते हैं संख्या इनकी इनको दो बर लिखा जाता है यहां भी होते हैं और यहां भी होते हैं इसको क्या बोलते है नुमेरिक पैड इसे क्या बोलते है नुमेरिक पैड और आप से पूछ ले भी नुमेरिक पैड किसलिए यूज करते हैं तो तेज गती से नंबर टाइप करने के लिए इसका उपियो किसलिए करते हैं तेज गती स करने के लिए किसे तो नाम है लिए की तो आप से पुछे की किस लिए उसको अनेबल और disable करने के लिए एक बर दबा देंगे तो ये pad जो है काम करना शुरू कर देगा दुबारा दबा देंगे तो ये pad जो है वो काम नहीं करेगा ठीक है लोक हो जाएगा तो इसे नम लोक की यूज करते हैं ओके आगे देखो निमन में से आउटपूट डिवाइस कौन सा है तो उपरवालों में पूछा है कि आउटपूट कौन सा है तो आउटपूट हमारा प्रिंटर एक आउटपूट डिवाइस है जहां से हम प्रिंट लेते हैं मोनिटर एक डिस्पले डिवाइस वीडियू है, वीडियू, ठीक है, वीडियू, विजुल डिस्पले, युनिट का भाग है, जहाँ पर हमें दिखाई देता है, तो D हमारा एक तधा दो, यानि कि A, V, B, दोनो, ठीक है, तो हमारा अंस्वर क्या रहेगा यहाँ पर, A, V, B, दोनो, डेटा किस रूप में हो सकत है, यह भी आपका D रहेगा, लिखित और एलिखित, कैसे लिखित है, जैसे मालों मैंने A, B, C, D लिख दिया, यह क्या एक लिखित डाटा है, लेकिन जो आपको यह दिखाई दे रही है, यह क्या है, एक पिक्चर है, तो पिक्चर जो है, पिक्चर जो है, वो एलिखित में यानि फोटो भी हो सकती है तो computer के अंदर लिखित वई लिखित दोनों परकार का data होता है ठीक है आगे next इन में से कौन सा mouse जैसा काम करता है इन में mouse की तरह काम कौन करता है ये theory में मैंने आपको बार-बार बोला कि अगर paper में आ जाए किसी भी input device की बारे में और लिखा हो कि mouse जैसा ही काम करता है तो trackball जो है वो mouse जैसा ही काम करता है और mouse और trackball में अंतर क्या रहता है mouse और trackball में जो अंतर है वो क्या है कि mouse तो मालो ये mouse है आपका हम इसको इधर उधर इधर उधर घुमाते रहते हैं move करते हैं तभी इसका pointer move होता है लेकिन track bowl में क्या होता है ये एक ऐसे box होगा जो एक जगे Molly पे fix होगा यानि ये क्या होता है एक जगे fix होता है इसके उपर एक bowl लगी होती है और इस bowl पे ऐसे हतेली रखते हैं और इस bowl को घुमाते है ठीक है हतेली रखते ये एक जगे fix होता है सिर्फ इसमें ये बोल घुमती अंदर और इसमें ये पूरा का पूरा माउस ही हम इदर उदर कहीं भी घुमा सकते हैं ठीक है तो आगे देखते हैं next माउस का कौन सा बटन ओकी के लिए उपयोग में लाया जाता है तो ये हमने अभी बात करी थी माउस के तीन बटन आपको ध्यार रखने है या हो गया आपका left click ये हो गया आपका right click और ये बीच में हो गया आपका यहां पे एक बोल होती है जिसे हम क्या बोलते है scroll button ठीक है तो okay का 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 कौन करता है ये वाला left okay का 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 कौन करता है left वाला और menus वगयरा access करने के लिए अगर आपसे बोल दिया जाए न कि बहुत माउस पे कहां पे click करेंगे तो विशेश menu open होता है ठीक है तो विशेश menu होलने के लिए right click तो यहां पे हमारा क्या रहेगा okay का का काम कौन करेगा बाया okay next आगे बढ़ते हैं सरवादिक तेजगती से प्रिंट करने वाला प्रिंटर यहां पे पुछा है सरवादिक तेजगती से प्रिंट करने वाला प्रिंटर कौन सा है इन में से तेज़ प्रिंटर कौन सा है बस यह पुछा है तो इन सब में तेज जो प्रिंटर होता है वो होता है लेजर प्रिंटर ठीक है यह ध्यान रखेगा सबसे तेज सबसे तेज कौन सा है लेजर और लेजर के बारे में और भी बाते पूछ ली जाती है जैसे कि इसमें dry ink का उपयोग होता है आप से पूछ लेते हैं कि इस printer में dry ink का उपयोग होता है और यह लगबग on average 100 page जो है वो per minute print कर सकता है ठीक है per page per minute एक minute में 100 से अधिक page जो है यह लगबग print कर सकता है तो यह इसकी speed है तो ध्यान रखेगा dry ink का use होता है और 100 page के आसपास यह एक minute में चाप सकता है और कितने page यह per minute जो है print करता है उसको हम इसकी क्या मानते है speed ठीक है यह ध्यान रखेगा thermal printer आपको बताए था heat द्वारा print करता है Daisy wheel printer में क्या होता है एक wheel यानि के एक पहिया होता है और उस पहिये के उपर characters अंकित होते है ठीक है और बीच में क्या होता है हमारा एक page होता है और head जब strike होता है तो उस page के उपर यह जो characters है छपते रहते है ठीक है तो यह impact में आगा हमारा आगे LCD का पूरा नाम क्या है तो LCD LCD की full form पूचिए आमने बात करी थी सभी की full form तो यह क्या होती है liquid crystal display LCD क्या होती है liquid crystal display आगे next output device इन में क्या possible करते हैं क्या संभव बनाते हैं output device से हम data देख सकते हैं और print कर सकते हैं आउटपुट में हम क्या कर सकते हैं data को देख सकते हैं और print कर सकते हैं ठीक है चलिए आगे next निमलिखित में से किस समूँ में केवल input device है अब यहां पे चार यह तीन combination दिये हैं और पूछा है कि इन में कौन सा combination ऐसा है जिसमें सारे के सारे input है तो mouse आपका input है keyboard input है monitor input नहीं है output है mouse input है keyboard input है printer आपका output हो गया फिक है यह दो तो हैं पर लेकिन Florida भी यहाँपे आपका output है त्यानि इन में से कोई नहीं। मैं से कोई combination ऐसा नहीं जिसमें सारे के सारे क्या हो input device हो भी खाया आगे Next Computer के Memory में डाले गई कारिया को परदर्शित कौन करता है Computer के Memory में डाले गई कारिया को परदर्शित कौन करता है और रोम क्या है जो primary memory है उसके दो टाइप है printer क्या है एक output device है ठीक है आगे scanner क्या scan करता है तो scanner मैंने आपको बताया था ना pictures और text दोनों को scan करता है तो आपकी कोई picture है या कोई text है लिखा हुआ है उन सभी को ये scan करके computer में save कराता है input कराता है ठीक है आगे next dash एक game खिलना असान हो जाता है देखो paper में आ गया mouse जैसा ही दिखता है तो वो कुन सा हो गया trackball अब बोल दिया game खिलना असान हो जाता है तो ये हापका joystick गेम खिलना किस से असान हो जाता है joystick हाँ अगर आप से ये पूछ ले कि सामानेत है या ज़्यादत उप्योग होने वाली ठीक है या ज़्यादा उप्योग होने वाली अत्याधिक उप्योग होने वाली ज़्यादा उप्योग होने वाली अगर ऐसे आजाए paper में input device ज़्यादा उप्योग होने वाली input device कौन सी है तो keyboard और mouse जहान रखिएगा keyboard और keyboard वे mouse अपकी दोनों है ठीक है ये सबसे ज़्यादा उप्योग उने वाली है सबसे ज़्यादा क्योंकि हर computer के साथ आप देखोगे ना तो keyboard mouse नॉर्मले आपको मिलेंगे ही मिलेगी laptop में हो सकता है mouse साथ में ना मिले लेकिन वहां touchpad मिलेगा फिर भी लोग prefer करते हैं mouse को ही ठीक है तो जातर हम desktop की बात करते हैं तो keyboard और mouse तो मिलते ही मिलते है control shift और alt control देखो CTRL क्या है control shift और alternate alt मतलब alternate इनको क्या बोलते है CTRL क्या है control ठीक है यह control alt क्या है alternate यह button है वई keyword के अंदर क्या होते है बटन होते है इनको क्या बोलते है modifier की इनने क्या बोलते है modifier की modifier क्यों बोलते है क्योंकि इनको हम combination में use करते हैं कई तरह की command का उप्योग करते हैं अलग-अलग तरह के से यह काम करते हैं और combination में को यूज़ करते हैं ठीक है एक दूसरे के साथ आगे next M.I.C.R में C क्या है ठीक है M.I.C.R M.I.C.R होता है M.I.C.R क्या होता वई M.I.C.R होता है Magnetic Ink Character Recognition Magnetic Ink Character Recognition तो C से क्या है Character कहां पर उप्योग करते है जो Bank Check होता है हमारे Bank Check Number यानि Bank के Check का जो Number है को Scan करने के लिए उसको Scan करने ये लिए ठीक है इसका उप्योग करते है आगे Next O.C.R की Full Form क्या है तो O.C.R क्या होता है Optical Character Reader O.C.R क्या होता है Optical Character Reader पर यहाँ पर Reader नहीं है तो हम किस पर जाएंगे Optical Character Recognition पर यह ज़रूर द्यान रखिएगा अगर Reader Option में ना होगा तो हम किस पर जाएंगे Recognition पर ठीक है फिर किस पर जाएंगे Recognition पर तो और O.C.R का Use किस लिए है यह हम पढ़ चुके है किस लिए है लिखे हुए Characters को Scan करना Characters को Scan करने के लिए और Scan किस लिए करने है Computer में Input करना है इनको Scan करके ठीक है हमें Type ना करना पड़े इसलिए Graphical User Environment में Standard Pointing Device के रूप में हम किस का उप्योग करते हैं तो GUI देखो यह GUI की Full Form दी हुई है अब पेपर में आ सकता है CLI GUI GUI क्या है Graphical User Interface ठीक है Environment यहाँ पर यानि कि जिसमें हम Graphics हमें दिखे Visuals हमें दिखे और हम Select करते रहे Icon वगरा हमें दिखते रहते हैं वो चीज़ है तो उसको बोलते है Graphical User Environment ठीक है Graphical User Interface अगर Graphics ना दिखाई दें Black या Blue Screen दिखाई दें और सिरुफ कमांडों के थरू हम काम ले तो उसे बोलते हैं यानि Command Type टाइप करके हम काम ले उसे बोलते है Command Line Interface उसे क्या बोलते है Command Line Interface ठीक है गेम खेलना आसान हो जाता है Keyboard से जोईस्टिक से Text वे Symbol, Number Input करने है Keyboard Mouse जैसी है एक डिवाइस Trackball और Graphical User Interface में Pointing Standard एक डिवाइस है वो हमारी Mouse है ठीक है आगे Mouse डैस Barne Barne है ठीक है Arrow Barne Arrow आकार में दिखाई देते हैं तो हमें क्या है Pointer उसे क्या बोलते हैं Pointer और अगर ऐसे Eye के आकार में हो और वो Blink करे उसे क्या बोलते है Cursor ठीक है उसे क्या बोलते है Cursor आगे Next Trackball Dash का एक उधान है तो ये किसका उधान है Pointing Device का उधान है Mouse जैसी है एक डिवाइस है जो किसका काम करती है Pointing Device का काम करती है ठीक है बई आगे Next Dash एक Input Device का उधान है इन में से कौन सा Input है बई CPU ये Input Output में होता ही नहीं ये तो अपने आप में पूरा ये अलग Unit है ठीक है अब आपका Monitor है ये एक Output है Printer है ये भी एक Output है Scanner जो है ये किसका है Input का है और Scanner का काम क्या है Hard Copy या Picture या Text हमारे है उनको Hard Copy में हमारे पास है उसको Soft Copy में बदलना Hard Copy से Soft Copy में परिवर्थित करना ठीक है वो इसका काम है आगे Next करसर की मौझदा स्थिती को बाई और से मौझदा स्थिती के बाई और के Character को Delete करना है ठीक है तो किस कुझी का उप्योग होगा ये कह रहा है कि जैसे आप मालो कुछ टाइपिंग कर रहे हैं ठीक है और मालो ये करसर आपका यहाँ पे है तो बाई और का यानि Left अगर Left का Character आपको डिलीट करना है तो हम किसको दबाएंगे Backspace ठीक है किसको Backspace अगर इसी Question में इस तरह से होता दाई और के Character को डिलीट करना है तो दाई और के डिलीट करना है तो इदर तो हो गया Backspace ठीक है delete बटन लबाएंगे तो क्या होगा right का एक character delete होगा अगर right में उसके कुछ है तो कोई character है तो या फिर delete का उपियो किसली होगा बहुत सारे character है वो उनको select कर रखा है words को select कर रखा है वो delete कर देगा file ले या कोई folder select कर रखा है उसको delete कर देगा वो काम तो करेगा ये करेगा पर एक एक character delete करने के भी ये काम पाता है दाईयों और के ये ध्यान अखना बाईयों और आ गया backspace दाईयों और आ गया delete ठीक है आगे किन कुझियों से number जल्दी type की जा सकते है तो मैंने आपको बताया था था की बोर्ड में यहां भी number होते है और यहां भी number होते है इसको बोलते है numeric pad तो numeric keypad जो होता है उसकी सायता से number को बहुत जल्दी से type किया जा सकता है और इसको enable और disable करने के लिए किस key का up you करते है num log key का ठीक है आगे next monitor के display को हम कैसे मापते हैं वह कोई भी monitor है जैसे यह एक monitor ही है मालो हमारा ठीक है अब इसकी जो आकार mapping यह वो कैसे मापते हैं तो वो मापते हैं diagonally ठीक है वो कैसे मापते हैं diagonally यानि के ऐसे कभी भी ऐसे horizontally या vertically नहीं मापते हैं हमेशा कैसे मापते हैं diagonally ठीक है तो यह आकार को ऐसे मापते हैं यह exam में यह आ चुका एक तो ध्यानक ना आपको monitor का resolution जितना अधिक होता है कब होता है resolution अधिक तो उससे क्या होता है उसमें उतने ही pixel अधिक होते हैं उतने ही pixel क्या होते हैं अधिक होते हैं जितना इसका resolution हाई होगा monitor का उतने ही pixel इसमें जादा होंगे और pixel जादा होंगे तो क्या होगा हमारी quality भी हाई होगी क्यों क्यों की जो हमारी picture है इस डिस्पले के उपर जो हमारी ये picture दिखाई दे रही है इसकी जो basic unit है वो क्या होती है pixel और pixel क्या होती है matrix of colors पिक्सल क्या है matrix of colors तो कई सारे color combination यूज़ करके एक छोटा सा pixel बनता है और बहुत सारे pixel इकठे उनको जोडें तो हमारी क्या बनती है picture बनती है ठीक है तो ये resolution high होगा यानि कि pixels की संख्या जादा होगी तो quality भी जादा अच्छी होगी ठीक है पहला computer mouse किस ने बनाया था तो ये हमने बात करी पहला computer mouse किस ने बनाया था डगलस एंजल बर्ट ने कब बनाया था 1968 में ठीक है लेकिन अगर keyword की बात आ जाए तो बेध्यान तो हमें keyword का भी रखना है ये बनाया था Christopher ने 1868 में Christopher ठीक है Christopher तो फर्ट ठीक है Christopher तो फर्ट ने 1868 में Crystal चित्तर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है अब ये हमने बात करी इमेज की जो है वो सबसे छोटी इकाई क्या होती है Pixel तो ये थे हमारे questions जादतर हमारे input-output device से related थे इससे पहले कि हमारे basic introduction से related थे architecture से related थे तो आगे हमारे और भी questions हम लेके आ रहे हैं वो software, network और आपके जो बाकी जो topics बचगे उससे related जो है questions नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे ठीक है तो उमीद करता हूँ ये questions आपने देखे हूंगे बहुत important selected questions आपके लिए मैं लेके आया हूँ कुछ इन में से ऐसे भी थे जो government exams में आए हैं तो सारे के सारे questions आपके लिए बहुत important है और ये आपके आपने जो study किया है जो theory part आपने पूरा पढ़ लिया है तो उसके बाद आप ये MCQ लगा के देख सकते हो जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपके कितने तयारी हो चुकी है और कितने तयारी और करने की जुर्थ है ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में और हमारे questions के साथ तब तक के लिए take care धना